हेलो फ्रेंज वेलकम टो अपूस कीचन आज का रेसिपी ब्रेड घर में बहुत इजी से कैसे ब्रेड बनता है वो आप लोग को दिखा हूँगी मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कॉमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना ना भूले मेरे चैनल को सस्क्राइब क किचिए बेल आइकन में क्लिक कीचिए लेटेस्ट वीडियो अप्डेट पाने के लिए बनाने के लिए ऐसे ए मेजर्मेंट में दो कप मैदा लिया अधा कप गुणगुना पानी लिया एक चमच इंस्टेंड ड्राइएस्ट लिया आधा चमच नमक आधा चमच सक्कर एक एक बड़ा बाउल लिया जो मेदा लिया वाइड कर दिया और उसमें नमक, सक्कर, ड्राइ इस्ट और अच्छी करा से मिक्स कर लिया पहले और गुंगुना जो पानी लिया इससे सॉप्ट डो बना के त्यार करूंगी अच्छी तरह से गुंते गुंते एकदम डो तयार हो जारेगा थोड़ा सा ओएल मिलाके अच्छी तरह से 10 मिनिट तक ऐसे गुनते रहने का ऐसे मलमल के अच्छी तरह से सब्ट एक डो बनाने का थोड़ा थोड़ा माईदा चिड़के और ऐसे अच्छी तरह से गुन के सब्ट लैन डो बनाने का अच्छी तरह से मल के सब्ट डो बना लिया अब ये बाउल में रखके थोड़ा वाइल से ब्रीजिंग कर लेते हूं और सेठ होने के लिए दो घंट छोड़ देते हूं प्लास्टिक से रैप कर लिया अभी गरम जागा पर दो घंट के लिए सेठ होने के लिए छोड़ देते हमें दो घंट के बाद पूरा फूग्या रेडी हो गया अब इने पर खुल के आप लोग को दिखा दें अभी नप करके और अपर अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हूं अच्छी तरह से मल के रेडी हो गया ब्रेट का मोल्ड ले लिया और ओल से ग्लीजिंग कर लिए तरह से फेला लेते हूं और आदा घंटा रेश्ट होना के लिए छोड़ दीते हूं अच्छी तरह से सेट कर लिया रखकर लगा के आदा घंटा वापस रखते हूं ब्रेट का डो सेट हो गया अभी माइक्रोवेन में मैं 200 डिग्री 10 मिट के लिए बेक कर लूँगी मैं पह 10 मिनिट मैं बेक होने के लिए रख देती हूं ब्रेट बंगे रेड़ी हो गया अभी एग घंटा ठंडा होने को बाद अप लोग को काट के दिखाती हूं में ठंडा हो गया अभी डिमोर्ट काट रेटके देखाती हूं एक उल्टा प्लेट रखके देखिए होमेट ब्रेड कितना बड़िया बनके रेडी हो गया और काट के भी पिसेज में दिखाती हूँ देखिए कितना इजी से घर पे ब्रेड मार्केट जैसे बन जता है ऐसे स्लाइस में कट लेने का फ्रेश बेड घर में बना के आप लोगे उस कर सकते हैं देखिए हैना मज़ेदा स्लाइट कट के रेडी कर लिया मेरा वीडियो अच्छे लगा तो लाइक शेयर कमेंट किजी और सब्सक्राइब करना ना खुलिए